तो फ्रेंड्स, आप भी अगर मेरी तरह मीठा खाने के शौकीन हैं तो आज की ये रेसिपी ख़ास आपके लिए है। आज मैं आप लोगों के लिए इंस्टेंट बनने वाली एक ऐसी मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे हम केवल एक चम्मच घी से बनाकर तैयार करेंगे। इसमें हम ना दूध का यूज़ करेंगे, ना बेसन का, ना मावा, ना पनीर और ना ही milk पाउडर का यूज़ करेंगे। बहुत ही कम सामान में केवल पाँच से सात मिनट में ही ये टेस्टी सी मिठाई बनकर तैयार हो जाती है। खाने में बहुत ही लाजवाब बनती है और बनाना इस मिठाई को बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो उम्मीद करती हूँ आज की ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए ये टेस्टी सी मिठाई बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इस मिठाई को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई में डालेंगे एक cup चीनी। इसी के साथ एक cup चीनी में हम डालेंगे डेढ़ cup पानी। नाप के लिए आप अपने घर का कोई भी cup या कटोरी सेट कर लीजिएगा, उसी से सभी चीज़ें नाप कर लीजिएगा। तो सबसे पहले हम चीनी को अच्छे से घुल जाने देंगे। कोई हमें तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, बस इस तरीके से चीनी को मिक्स करना है। तो चीनी घुल गई है। अब इस मिठाई को बढ़िया सा फ्लेवर देने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ हरी इलायची का पाउडर। इसी के साथ इस मिठाई को बढ़िया सा कलर देने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ येलो फूड कलर एक पिंच। अगर आप फूड कलर नहीं डालना चाहते हैं तो थोड़ी सी हल्दी भी डाल सकते हैं, उससे भी हल्का सा इसमें येलो कलर आ जाएगा। या बिना कलर के भी ये मिठाई बना सकते हैं। तो अब हम इसको लगातार चलाते हुए एक से दो मिनट पका लेंगे, जब तक ये हल्की सी चिपचिपी और गाढ़ी ना हो जाए। जब ये हल्की सी गाढ़ी हो जाएगी तब हम गैस को बंद कर देंगे। तो यहाँ इसे मैंने एक से दो मिनट लगातार चलाते हुए पका लिया है। ये हल्की सी चिपचिपी सी हो गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। इसे हमें और ज़्यादा नहीं पकाना है, इसे हम साइड में रख देंगे। तो इसके बाद इस मिठाई को बनाने के लिए हमें चाहिए होगी Bundi. तो ये वाली जो Bundi है मैंने मार्केट से ली है, जिसे हम रायता बनाते हैं। ये बिना नमक की बिल्कुल फीकी Bundi है, ये आसानी से आपको ग्रोसरी स्टोर पर मिल जाएगी। तो हमें इस Bundi को मिक्सर जार में डालना है। तो इस cup के नाप से हम इसमें तीन cup Bundi डालेंगे। तो मैंने जिस cup के नाप से चीनी और पानी नाप कर लिया है, उसी cup के नाप से इसमें तीन cup Bundi डालकर अच्छे से पीस लेंगे। तो मैंने इसे पीस लिया है। इसमें कुछ Bundi के दाने साबुत रह गए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। जब हम इसे पकाएंगे तो ये मिक्स हो जाएंगे। तो Bundi को हमने दरदरा सा पीस लिया है। अब हमने जो चाशनी बनाई है, इस पीसी हुई Bundi को इस चाशनी में डालकर मिक्स कर लेंगे। तो अभी तक हमने गैस को ऑन नहीं किया था, पहले इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि जैसे ही हम गैस को ऑन करेंगे Bundi पूरी चाशनी को तुरंत ही अब्जॉर्ब कर लेगी।
तो बहुत ही जल्दी ये फूलना स्टार्ट हो जाती है। तो अब हमें इसे इस तरीके से लगातार चलाते हुए पका लेना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये बहुत ही जल्दी इकट्ठा सा होना स्टार्ट हो गया है और एकदम सिमट कर आने लगा है। अब हम इसे लगातार चलाते हुए एक मिनट और पका लेंगे। तो ये मिठाई दिखने में जितनी सिंपल सी दिख रही है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आपको जब भी तुरंत कुछ मीठा खाने का मन हो तो आप इस मिठाई को बनाकर खा सकते हैं। तो यहाँ पर ये बिल्कुल डो की फॉर्म में आ गया है। अब मैं इसमें एक चम्मच घी डाल रही हूँ। घी को अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। घी डालने से इस मिठाई में बहुत ही बढ़िया शाइन आता है और टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बिल्कुल इकट्ठा सा होना स्टार्ट हो गया है। ये बिल्कुल डो की फॉर्म में आ गया है। बस इसे हमें इतना ही पकाना है। अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। कढ़ाई अभी गर्म है तो इसे मैं हल्का सा और इस तरह से चला लूँगी। तो दूसरी साइड मैंने यहाँ पर थोड़े से कटे हुए बादाम और थोड़े से पिस्ता लिए हैं। अब इस मिठाई को जमाने के लिए मैंने यहाँ पर ये छोटी छोटी कटोरियाँ ली है। इसमें हम इसे मिठाई को जमा कर सेट करेंगे। तो इन कटोरियों को हल्का सा घी से ग्रीस कर लेते हैं। तो आप चाहो तो इस मिठाई के डो से आप लड्डू भी बना सकते हैं या पेड़े बना सकते हैं, आपको जो भी पसंद हो आप वैसे इसे बना लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर कटोरियों को हल्का सा ग्रीस कर लिया है। ग्रीस करने के बाद इसमें थोड़े से कटे हुए बादाम और पिस्ता डाल दिए हैं। तो अब हमने जो मिठाई का डो बनाकर रेडी किया है, उसे इस कटोरी में इस तरीके से दबा दबा कर सेट कर लेंगे। आप यहाँ पर कोई भी कप या कटोरी किसी से भी इस मिठाई को बना सकते हैं, या फिर जो मिठाई बनाने का मोल्ड आता है उससे भी आप इसे बना सकते हैं। तो ये देखिए हमने इसमें घी लगाया था, इसलिए ये आसानी से निकल रही है। तो इस तरीके से हम सारी जो मिठाइयाँ हैं उनको बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए कितनी शानदार हमारी मिठाई बनकर तैयार हुई है। तो देखा आपने बूंदी से कितनी आसानी से ये अलग तरीके से मिठाई बनकर तैयार हो गई है। कौन कहेगा कि रेडीमेड बूंदी से आपने ये मिठाई बनाकर तैयार की है। बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी ये मिठाई बनकर तैयार हो जाती है। तो फ्रेंड्स, आप ये मिठाई कब बना रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं इसी तरह की नई नई रेसिपीज़ के साथ। तब तक टेक केयर, बाय बाय।